हेलो दोस्तों, आज बना रही हैं हम एक बच्ची के लिए ब्लाउज़। तो पाँच से छः साल की बच्ची के लिए ब्लाउज़ बनाएंगे। ये मैंने वेलवेट फैब्रिक लिया है और ये चौड़ाई के बल फोल्ड कर लिया है और इसके बाद जो है एक फोल्ड और कर देंगे। तो ये कपड़ा मैंने चौड़ाई जो जितनी रहती है उसमें इस तरह से फोल्ड कर लिया। ये फोर फोल्ड हो गया है और नीचे वाला खुला है और इस तरह से जो ऊपर वाली लेयर है वो मेरे पास बंद है। तो हमने टोटल जो बस्ट एरिया है वैसे मेज़रमेंट मैंने स्क्रीन पे दे दिया है और जो तैयार करेंगे वो छः इंच करेंगे, इसके बाद हमें एक्स्ट्रा चाहिए। तो सबसे पहले हम लंबाई ले लेते हैं। लेंथ जो तैयार करूँगी वो ग्यारह इंच करूँगी, प्लस इसमें मैंने ढाई इंच जो है एक्स्ट्रा लिया है, जो नीचे के ऊपर हम नीचे और ऊपर फोल्ड होने में चला जाएगा और सिलाई में चला जाएगा। ऊपर का बंद है, नीचे का ये खुला हिस्सा है जो हम बैक साइड बनाएंगे। और तीरा हमने लिया है, दस तीरा है तो टोटल मैं पाँच ले रही हूँ। इसमें ना कम कर रही हूँ ना ज़्यादा, क्योंकि जो बच्चे की नेक होती है वो हम छोटी तैयार करते हैं, तो डीप नेक नहीं कर रही हूँ, सर्दियों के लिए बना रहे हैं। और आर्म होल भी मैं पाँच इंच ले रही हूँ। वेलवेट फैब्रिक है तो ऑब्वियसली ये गर्मियों में पहना नहीं जाएगा, सर्दियों में ही पहना जाएगा। तो इस तरह से छः इंच हमने टोटल बस्ट तैयार करनी है। और इसके बाद जो है इस तरह से देखिए छः इंच तैयार करनी है, प्लस इसमें दो इंच और ऐड कर लिया है मार्जिन और प्लेट वगैरह के लिए जो जाएगा। और आर्म होल की इस तरह से गुलाई करके निशान लगा देंगे। तीरा भी पाँच इंच और आर्म होल भी पाँच लिया है। और कमर भी मैंने इसी तरह से आठ, साढ़े सात से आठ इंच जो है ले ली है, क्योंकि बच्चे का ज़्यादा फ़र्क नहीं होता बस्ट और वेस्ट में, तो लगभग बराबर होती है। इस तरह से इसकी cutting कर लेंगे। और cutting होने के बाद जो है हमारे दो पार्ट इस तरह से निकल जाएंगे। आगे का पार्ट सिंगल होगा और पीछे के दो पार्ट हमारे इस तरह से निकल जाएंगे। एक्स्ट्रा जो प्लेन फैब्रिक है उसको कट करके अलग कर लेंगे और इनको अब साइड रख देते हैं। अब कट करेंगे हम स्लीव्स। तो चलिए स्लीव्स के लिए इस तरह से फोर फोल्ड कपड़ा ये मैंने लिया हुआ है और इसको इस तरह से मैंने फोल्ड किया। देखिए ऊपर की तरफ बंद है और नीचे वाला हिस्सा है वो खुला है। और साढ़े छः इंच मैं आर्म होल की जो गहराई है वो ले रही हूँ, चौड़ाई है जो, और तीन इंच गहराई ले रही हूँ। और इस तरह से लंबाई जो है हमने फुल स्लीव में तैयार कर रही हूँ पंद्रह इंच की, तो मैं इसमें दो से ढाई इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ ताकि थोड़ा बहुत बच्चे का हम बना रहे हैं, एक्स्ट्रा अगर हमारे पास है तो कभी भी हम खोल के उसको बढ़ा सकते हैं। तो जब भी आप इस तरह से जो ग्रोविंग एज के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक रखिए, लेंथ में भी और विड्थ में भी। तो इस तरह से जो आर्म होल की आगे से बॉटम की गोलाई रहेगी वो चार इंच रहेगी, एक से डेढ़ इंच उसमें और एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए। अब हम इसको cutting कर लेंगे। मैं थोड़ा इसको पलट देती हूँ, ये मेरी तरफ काटने में आसान होगा इसलिए इसको मैंने पलट लिया है।
अब बाजू की cutting कर देंगे और इसी तरह से हमारे जो पार्ट हैं वो cutting हो गए हैं और चलिए अब इसको स्टिच करते हैं। उससे पहले एक बारी हम नेक की cutting कर लेते हैं। नेक जो है आगे का और पीछे का लगभग बराबर बना रही हूँ, तो इस तरह से रखेंगे। पहले हम आगे वाली नेक की cutting कर रहे हैं। चौड़ाई जो है दो इंच ले रही हूँ और जो इसकी लेंथ है वो साढ़े तीन इंच है। जो गले की गहराई रहेगी वो साढ़े तीन इंच है। तो इस तरह से इसको कट कर लेंगे और फिर हमने लाइनिंग और मेन फैब्रिक को इस तरह से रख के गुम सिलाई कर ली है। ये बैक वाले पार्ट हैं और सेम मैंने लेंथ रखी है नेक की, सेम आगे का और पीछे का एक जैसा रख रही हैं। तो लाइनिंग के साथ मैंने इस तरह से गुम सिलाई कर दी है और इससे नेक भी रेडी हो जाएगा और फिनिशिंग भी आ जाएगी और जो लाइनिंग है वो भी बहुत ही आसानी से इसके साथ अटैच हो जाएगी। सेम तरीके से अब आगे वाले नेक में भी मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है लाइनिंग रख के और फिर लाइनिंग को पलट के पीछे की तरफ ले आएंगे और नेक भी रेडी हो जाएगा और इस तरह से ऊपर से एक सिंगल सिलाई इस पर लगा के और रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो इसके साथ लेस वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नेक तैयार हो गई है तो चलिए इसको फोल्ड करके रखेंगे और शोल्डर से आठ इंच जो है नीचे की तरफ और तीन इंच जो है चौड़ाई में लेंगे। प्लेट के निशान लगा रही हैं हम और इस प्लेट के निशान को सीधा इस तरह से मिला लेंगे। आगे का जो पार्ट है उस पर हमने ये निशान लगाया है और इसमें दोनों तरफ जो है हमने निशान इसी तरह से लगा लेने हैं। शोल्डर से आठ इंच और हमने जो चौड़ाई रखी है वो तीन इंच रखी है। इस तरह से दोनों तरफ निशान लग गए हैं। तो अब हम प्लेट जो है स्टिच कर देंगे। आगे की जो प्लेट लगाएंगे वो थोड़ी सी गहरी लगाएंगे, चौड़ाई में लगाएंगे ताकि जो फिटिंग है वो अच्छी आ जाए। सिर्फ सामने वाले पार्ट में हम सिर्फ दो प्लेट डाल रहे हैं, इसी से जो है बच्चे की फिटिंग बहुत ही अच्छी आ जाती है। तो बड़ों के जैसे बहुत सारी प्लेट ना डालें ब्लाउज़ में, सिर्फ दो आगे की और दो पीछे की प्लेट डाल के बहुत ही अच्छी फिटिंग आप तैयार कर सकते हैं। सामने का पार्ट हमारा रेडी हो गया है। अब हमने पीछे वाले पार्ट को भी इसी तरह से रेडी करना है। तो पीछे वाले पार्ट में हमने पहले पट्टियाँ लगानी है, हुक वगैरह लगाएंगे उसके लिए इस तरह से डेढ़ इंची पट्टी लेंगे और राइट साइड में जो पट्टी लगाएंगे वो अंदर की तरफ पलट देंगे और लेफ़्ट में जो लगाएंगे वो थोड़ी सी बढ़ा के पट्टी लगाते हैं जिस पे हम आई तैयार करते हैं। हुक और आई लगाने के लिए अलग-अलग तरीके से इस तरह से ऊपर की तरफ ये पट्टी रखी हमने और इसको इस तरह फोल्ड करके अंदर की तरफ इस तरह से रख दिया है और इसको अब स्टिच कर लेंगे। तो ये पट्टी हमारी अंदर की तरफ है, इस पे हम हुक बनाएंगे और जो दूसरे तरफ वाली लेफ़्ट साइड की जो बनेगी वो हमारी पीछे की तरफ रखेंगे पट्टी को और फिर इस तरह से डेढ़ से दो इंच चौड़ी पट्टियाँ हैं ये, और इसको इस तरह से रख के एक्स्ट्रा पट्टी को हटा दिया। ऊपर की तरफ हमने एक्स्ट्रा रखी है ताकि ऊपर से हम फोल्ड कर सकें, क्योंकि हमने नेक को ऑलरेडी तैयार कर लिया है। अब हमने इस पट्टी को बढ़ा के किया है तो ये पट्टी सिर्फ आधा इंच की रहेगी बाहर की तरफ, और इस तरह से इसको स्टिच कर लिया है। इस पट्टी पे हम आई तैयार करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। अब हमने प्लेट के निशान लगाने हैं, सेम उसी तरीके से तीन, तीन इंच जो चौड़ाई में और आठ इंच जो है लंबाई में। अब हमने सेम इसी तरह से देखिए इसके ऊपर एक को रख लिया और निशान आ गया है दोनों पे। और सेम उसी तरह से ये वाली जो प्लेट डालेंगे हम थोड़ी पतली डालेंगे, वो हमने मोटी डाली थी। ये बैक साइड है तो बैक साइड में हम प्लेटें जो हैं पतली डालेंगे। इस तरह से इसको हमने स्टिच कर लिया है और पीछे वाला भी पार्ट हमारा रेडी हो गया है। हम अब हमने सिर्फ इस पे हुक लगाने हैं, तो वो हाथ वाला काम बाद में कर लेंगे। तब तक हम इसके ऊपर एक स्टिच लगा के इसको परमानेंट स्टिच कर लेंगे और साथ ही अब इस तरह से शोल्डर को जॉइंट कर लेंगे। शोल्डर पे आपने दो से तीन सिलाई लगानी है, सेम दोनों इसी तरह से शोल्डर को जॉइंट कर लेंगे। इसके बाद जो है हमने फिटिंग लगानी है और लेंथ में जो जितना हमने रखना है तब तक इस तरह से देखिए इसको बखिया जो मोटा बखिया बना करके और इस तरह से एक सिलाई लगा देंगे ताकि जो फिटिंग करेंगे वो अच्छी फिटिंग आ जाए। ये हम बाद में हम इसको निकाल देंगे इस सिलाई को। अब हमने देखिए कि जितनी लंबाई रखनी है वो देख लेंगे कितनी रखनी है। आगे के जो आर्म होल की है वो cutting करेंगे। साथ ही सबसे पहले देखिए यहाँ से हमने 11 इंच की इसकी लेंथ रखनी है तो वो निशान लगा लेंगे पूरे पे। आगे का और पीछे का सेम दोनों पे इस तरह निशान लगा लिए ताकि जो सिलाई करेंगे उसमें हमें आसानी रहे। इस तरह से निशान लगा के इसको फोल्ड कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें एक्स्ट्रा रखा है ताकि जब भी बच्चा अगर बढ़ जाता है तो आप बाद में भी इसको दो तीन साल तक पहना सकते हैं। लेंथ अगर आपके पास रहती है, विड्थ में भी और लेंथ में भी दोनों तरफ जो है इसको एक्स्ट्रा रखें। इस तरह से आगे के और पीछे के पार्ट हमने फोल्ड कर लिए हैं और पीछे वाले दो पार्ट हैं हमारे, तो दोनों को बिल्कुल बराबर रखते हुए फोल्ड करके चेक करके इस तरह से फोल्ड करके और फिर हमने स्टिच लगाना है ताकि जो पीछे के पार्ट हैं वो दोनों एक जैसे हों। देखिए इस तरह से ये सिलाई लगी हुई है और इसको बाद में निकालेंगे, तब तक अब हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। आप अपनी अकॉर्डिंग जैसे जितनी आपकी फिटिंग है वो लगा लें। ग्यारह इंच का ये टोटल लेंथ तैयार हुई है और मैं इस तरह से इसकी करीब चौदह इंच जो है फिटिंग लगाऊंगी। तो यहाँ से दो इंच इस तरफ से, दो इंच इस, इंच, इंच जो है इस तरफ से मैंने कम कर लिया है। तो इसी तरह से कमर पे भी निशान लगा लेंगे।
टोटल कमर जो है करीब 12 इंच के आसपास तैयार कर रही हूँ। इसमें मैं थोड़ा लूज़ ही बना रही हूँ ताकि बच्चे को पहनने में कंफर्ट रहे। और इस तरह से दोनों तरफ फिटिंग के जो निशान हैं उनको लगा देंगे। और साथ ही जो है बाजू हमारी आगे से इस तरह से मोटी जो है फोल्ड कर रही हूँ मैं थोड़ा, और इस तरह आप पतला भी फोल्ड कर सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा चौड़ाई वाला पट्टा इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ पट्टी, और दोनों जो है बाजू को आगे से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद जो है आर्म होल की भी आप हल्की सी cutting कर दें। बच्चे में बहुत ज़्यादा cutting की ज़रूरत नहीं रहती है, तो बिल्कुल कम जो है, जैसे नॉर्मल हम आधा इंच की करते हैं तो उसमें भी आपको बिल्कुल सिर्फ दो पॉइंट की cutting करनी है। तो इस तरह से दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखा, फेस से फेस मिलाते हुए जो है इस तरह आगे की cutting कर लेंगे। तो ये आगे की cutting हो गई है। अब हमने बाजू को फोल्ड करके इस तरह से रखना है। आगे की मोहरी का निशान लगा देंगे। जितनी आप मोहरी तैयार करना चाह रहे हैं तो चार इंच की मैंने आगे से लगाया है। और जो हमारी फिटिंग लगी हुई है ब्लाउज़ की, वहाँ तक जितनी सिलाई जा रही है वहाँ तक मैंने इस तरह से निशान लगाया और बाजू की जो है फिटिंग का सिलाई का एक निशान लगा लिया। दोनों बाजू पे इसी तरह से निशान लगा लिए हैं। अब इन पे सिलाई लगाने के बाद इनको पलट लेंगे और इस तरह से ब्लाउज़ के अंदर इंसर्ट करके इसको बाजू को जो है फिटिंग स्टिच कर देंगे। तो इस तरह से देखिए बाजू को ब्लाउज़ के अंदर इस तरह स्टिच किया और जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए इसको स्टिच कर लिया है। तो चलिए देखिए फाइनल इस तरह से मैंने इसको रेडी कर लिया है। बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हमारा ये ब्लाउज़ बन के रेडी हुआ है। आप सबको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। लाइक ज़रूर करना और साथ ही आप कमेंट भी मुझे ज़रूर करना। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.